ओम श्री गणेशाय नमः मित्रों, राधे राधे। धर्म संस्कार पूजन चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं बताने जा रहा हूँ कि सोने की लंका कैसे माता पार्वती ने देवाधिदेव महादेव से प्रार्थना कर वो बनवाई, परंतु वह सोने की लंका जो है धनपति कुबेर देवता के पास कैसे जाती है और कैसे धनपति से जबरन श्री दशानन रावण कैसे छीन लेता है। आइए जानते हैं कथा के बारे में। मित्रों, एक बार माता पार्वती ने महसूस किया कि महादेव देवों के देव हैं, सारे देवताओं महलों में रहते हैं। लक्ष्मी माता भी भगवान विष्णु के साथ बैकुंठ के महलों में रहती है और माता सरस्वती भी ब्रह्मा के साथ ब्रह्मलोक के महलों में रहती है। परंतु स्वामी इंद्रदेव भी अपने इंद्रलोक के इंद्रासन के महलों में रहते हैं, लेकिन देवाधिदेव शमशान में क्यों रहते हैं? इसमें तो महादेव की प्रतिष्ठा भी बिगड़ती है। माता पार्वती ने महादेव भगवान बात मनवाने का हठ किया कि आपको भी सुंदर महलों में रहना चाहिए और मेरे रहना होगा। आपका महल तो इंद्र के महलों से भी सुंदर और बहुत भव्य होना चाहिए। उन्होंने जिद की कि अब ऐसा महल चाहिए जो तीनों लोकों में नहीं हो। महादेव ने पार्वती बोला कि हम तो हठ योगी हैं, साधु हैं, महलों में तो हमेशा शांति व चैन नहीं मिलने वाला है। महल में तो रहने से बड़े नियम व विधान होते हैं। हम तो मस्त मौला औगड़ों के लिए महल उचित नहीं है। हम तो साधक हैं, योगी हैं, परमहंसी हैं। परंतु देवी का वह हठ अपनी जगह पर कायम था कि देवता अगर महलों में रहते हैं तो देव आदि देव शमशानों में क्यों और बर्फ की पहाड़ों और चट्टानों पर क्यों? अतः भगवान शंकर को माता पार्वती स्त्री की हठ को मानना पड़ा और झुकना पड़ा। मित्रों, उन्होंने विश्वकर्मा को बुलाया और ऐसा महल बनवाने को कहा जिससे सुंदर सुंदर बराबर का महल त्रिभुवन तीनों लोकों में कहीं भी नहीं हो। विश्वकर्मा जी की जगह की खोज करने लगे। उन्होंने ऐसी जगह दिखी जो कि चारों ओर से पानी से घिरी हुई थी और बीच में तीन पहाड़ दिख रहे थे। उस पहाड़ पर तरह तरह के फूल वनस्पतियाँ लगी हुई थी। सुंदर शोभायमान देखकर विश्वकर्मा जी प्रसन्न हुए। विश्वकर्मा जी ने उस जगह के बारे में जैसे ही माता पार्वती को बताया तो माता पार्वती प्रसन्न हो गई।
फिर एक विशाल नगर के निर्माण का आदेश दे दिया गया। विश्वकर्मा जी ने अपनी कला का परिचय देते हुए वहाँ सोने की अद्भुत नगरी बना दी। माता पार्वती जी ने गृह प्रवेश को मह मुहूर्त निकलवाया और विश्व विश्वा ऋषि को आश्चर्य पंडित नियुक्त किया गया। सभी देवी देवताओं को, ऋषियों को निमंत्रण मिला, जिससे कि महल देखा और उस महल में सुंदर मंत्र उच्चारण से हवन हुआ और उसकी प्रशंसा करने, उस महल की प्रशंसा करते नहीं थक रहे थे। गृह प्रवेश के बाद महादेव जी ने आचार्य पंडित से दक्षिणा मांगने को कहा। महादेव की माया से विश्वा ऋषि का मन लालच से भर चुका था, उस नगरी पर आ गया था। इसलिए विश्वा ऋषि ने महादेव से गृह प्रवेश की दक्षिणा के रूप में लंक सोने की लंका ही मांग ली। भगवान भोलेनाथ तो बहुत ही भोलेनाथ हैं और वह बहुत ही सरल हैं, अपने प्रिय भक्तों के लिए बस फिर क्या था। महादेव ने विश्वा ऋषि को लंका दान कर दी। बस माता पार्वती को इस दुष्टता का बहुत क्रोध उत्पन्न हो गया। उन्होंने क्रोध में आकर ब्राह्मण को विश्वा ऋषि को श्राप दिया कि तूने महादेव की सरलता का लाभ उठाकर मेरे प्रिय महल को हड़प लिया है। ब्राह्मण लोग तुम अपनी दक्षिणा से कभी संतुष्ट नहीं रहोगे, हमेशा मांग मांग करने की तुम्हारी आदत नहीं जाएगी। मेरे मन से क्रोध की अग्नि धधक रही है। महादेव का ही अंश एक दिन उस महल को जलाकर नष्ट कर देगा। जैसे हनुमान जी ने अपनी पूंछ से सारी लंका को जला के राख कर दिया था, उसके साथ ही तुम्हारे कुल का भी विनाश आरंभ हो जाएगा। कश्यप ऋषि के अनुसार विश्वा ऋषि मुनि वह पूरी पुत्र कुबेर को मिली और कुबेर भगवान रावण का सौतेला भाई था। कुबेर धनपति था। कुबेर ने लंका पर राज्य कर उसका विस्तार प्रारंभ किया। रावण ने सुम्बा और बाली द्वीप को जीतकर अपने शासन का विस्तार करते हुए अंगद्वीप, मलद्वीप जीतकर अपने शासन का विस्तार करते हुए अंगद्वीप, मलद्वीप, वाराद्वीप और शंखद्वीप, कुशद्वीप, यशद्वीप और आंध्रालय पर विजय प्राप्त की। इसके बाद रावण ने लंका को अपना लक्ष्य बनाया। लंका पर कुबेर भगवान का राज्य था, परंतु पिता ने लंका के लिए रावण को दिलासा दिया था। रावण का इंतजार बहुत असहनीय था। कुबेर को कैलाश पर्वत के पास तिब्बत क्षेत्र में रहने के लिए कह दिया। उसी तारतम्य में रावण ने कुबेर का पुष्पक विमान भी छीन लिया। रावण की माता कैकसी सुमाली की पुत्री थी। अपने नाना के उकसाने पर रावण ने अपनी सौतेली माता एकलविल्ला के पुत्र कुबेर से युद्ध करा।
और रावण का अपना शासन कायम किया। इस प्रकार रावण ने अपने सौतेले भाई कुबेर से श्री सोने की लंका भी जीत ली और शाप के कारण शिव के अवतार श्री हनुमान जी महाराज जी ने लंका जलाई और विश्वा ऋषि के पुत्र रावण कुंभकर्ण और कुल का विनाश हुआ। मित्रों, आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, इसके लिए आप सब्सक्राइब करिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा मित्रों। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।